हेलो दोस्तों, बहुत सारा वेलकम है आपका इस video में। आज की इस video में जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत जरूरी है और काफी इंटरेस्टिंग भी है। तो अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं तो ये video खास आपके लिए है, क्योंकि इस video में हम बात करने वाले हैं PRACTICE के बारे में। जब कभी भी आप अपने पेपर की तैयारी कर रहे होते हैं तो ये जो वर्ड है PRACTICE, आपने कई बार सुना होगा। हर बार सुनते हैं कि टॉपिक को लर्न कर लिया जाए, फिर उसे रिवाइज कर दिया जाए, फिर रिकॉल कर दिया जाए, फिर PRACTICE की जाए और फिर से PRACTICE की जाए, फिर से PRACTICE की जाए। तो मतलब लगता ये है कि ये जो वर्ड है PRACTICE, ये काफी इंपॉर्टेंस को होल्ड करता है। एग्जैक्टली होता भी ऐसा ही है। ये जो PRACTICE वर्ड है बहुत सारी इंपॉर्टेंस को होल्ड करके रखता है। क्यों करता है, आज की video में हम जानने वाले हैं और ये भी हम जानेंगे कि हमें किस तरीके से PRACTICE को करना होगा ताकि हम मैक्सिमम बेनिफिट यहां से ले सकें। तो चलिए video को शुरू करते हैं, जानते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, जो क्वेश्चन है हमारा कि why we need to do PRACTICE। जब PRACTICE इतनी इंपॉर्टेंस को होल्ड करता है तो क्यों करता है, मतलब कि क्यों जरूरी है PRACTICE करना। तो देखिएगा, इसका सबसे अच्छा आंसर ये है कि PRACTICE जो है आपको एक रियल टाइम एक्सपीरियंस देता है। यानी जैसे कि आप एग्जाम में जाकर बैठेंगे, कैसा फील करेंगे, किस तरीके से आप क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे, वो फीलिंग आपको पेपर से पहले ही पता लग जाती है यदि आप PRACTICE करते हैं, रेगुलर बेसिस पे करते हैं और अच्छे से करते हैं। तो PRACTICE का सबसे अच्छा बेनिफिट ये है। सेकंड ये है, मान के चलो मैं एक एग्जांपल से आपको समझाती हूँ। आपको स्विमिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है, आपने किया है, आपको स्विमिंग करनी है और आप ये चाहते हैं कि मैं मतलब फर्स्ट डिवीजन से पास हो जाऊं अपने स्विमिंग कंपटीशन में। आप जाते हैं घर पे, अपनी बुक ओपन किया आपने जिसमें भी लिखा है स्विमिंग के बारे में, आपने पढ़ना स्टार्ट कर दिया, अच्छे से पढ़ा, खूब अच्छे से पढ़ा, उसको रिवाइज भी किया, रिकॉल भी किया, मतलब अच्छे से लर्न कर लिया कि क्या कुछ हमें करना होता है स्विमिंग में। अब आपने बुक साइड में रखी और कहा कि ठीक है, जिस दिन कॉम्पिटिशन होगा मैं जाकर स्विमिंग कर लूंगा। तो मुझे बताइए, आ, मतलब फर्स्ट डिवीजन तो लाना दूर की बात, आप उस स्विमिंग जो फील्ड होता है वहां से बाहर भी नहीं निकल पाएंगे। क्यों नहीं निकल पाएंगे? क्योंकि PRACTICE तो आपने की ही नहीं, लर्न तो कर लिया है, रिवाइज तो कर लिया है, लेकिन ये तो जाना ही नहीं कि जो लर्न किया है वो कितना लर्न हुआ है और या फिर उस लर्निंग से आप कितना बेनिफिट ले पा रहे हैं। तो ये जो रियल टाइम एक्सपीरियंस है वो आपको PRACTICE से मिलता है। ठीक है, जैसे आपने स्विमिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया है, लर्न कर लिया है, अच्छी बात है, करना भी चाहिए, चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए, लेकिन उसके बाद आपको उस फील्ड में पहले ही उतरना पड़ेगा, कई बार PRACTICE करनी होगी, तब जाकर आप कॉम्पिटिशन में जाएंगे और तभी आप पास हो सकते हैं। तो सेम यहां पर भी ऐसा है, केवल लर्निंग से, रिविजन से काम नहीं चलता है, आपको PRACTICE भी करना है। PRACTICE का फायदा यह है कि जो आपने लर्न किया है, जो रिवाइज किया है, PRACTICE की हेल्प से आपको पता चलेगा कि जितना आपने लर्न किया है क्या वो आपको लर्न है भी या नहीं, या फिर जितना आपने लर्न किया है क्या उस लर्निंग से आप क्वेश्चंस को PRACTICE कर पा रहे हैं या नहीं। PRACTICE आपको ये बातें बताता है। इसलिए बहुत जरूरी है कि आप टॉपिक को करने के बाद और अपने एग्जाम से पहले बहुत सारी PRACTICE कर ले। जहां से भी क्वेश्चन मिलता है आपको उस टॉपिक के रिगार्ड में सारे क्वेश्चंस को PRACTICE कर दें, इससे आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा और आपकी लर्निंग भी मजबूत होगी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका सोल्व हुआ कि हमें PRACTICE करना क्यों जरूरी है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि ये तो हमें पता लग गया है कि PRACTICE करना तो बहुत जरूरी है, लेकिन एक सही तरीका क्या है PRACTICE करने का ताकि वहां से हम मैक्सिमम बेनिफिट को ले सकें। ठीक है, चलिए इसके लिए भी मैं आपको बताती हूँ।
कि how to do practice, practice कैसे करना है। तो सबसे पहली बात यह है कि PRACTICE करने के लिए आपको टॉपिक लर्न करना होगा, ठीक है। लर्न करोगे तभी आप उस टॉपिक के क्वेश्चंस को PRACTICE कर पाओगे। सेम एग्जाम्पल है, स्विमिंग में आपको पार्टिसिपेट करना है, आपने लर्निंग तो कर लिया है, बहुत सारा लर्न कर लिया है, लेकिन PRACTICE नहीं की तो ये भी गलत है। अब आपने लर्न तो कुछ नहीं किया, ठीक है, बस PRACTICE करने चले गए तो भी आप PRACTICE नहीं कर पाओगे। तो ना ही आपको ज्यादा करना है ना ही कम करना है, बीच में रहना है, यानी पहले लर्न करना है फिर PRACTICE करना है, ठीक है। तो यहाँ पर PRACTICE करने के लिए सबसे पहला पॉइंट है कि आप उस टॉपिक को या फिर उस यूनिट को लर्न कर लें अच्छे से, बिल्कुल लर्न करने के बाद फिर उसे रेगुलर बेसिस पर रिवाइज करें, रिकॉल करें। इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है, ठीक है। तो सबसे पहले लर्न करना है, फिर रिवाइज करना है, फिर रिकॉल करना है, उसके बाद ही आपको PRACTICE पर मूव करना है, ठीक है। ये कोई भी स्टेप आप अगर मिस करेंगे तो PRACTICE अच्छे से नहीं हो पाएगी। सबसे पहले टॉपिक को अच्छे से लर्न करो, बिल्कुल जितनी भी इंफॉर्मेशन आप गैदर कर सकते हैं उसे इस तरीके से लर्न करना है, फिर बार बार उसको रिवाइज करते रहें, रिकॉल करते रहें, और जब आपको ये हो जाए कि मैंने अच्छे से रिवाइज कर ली है चीजें, तब आप PRACTICE पर मूव करें। ये एक अच्छा तरीका है PRACTICE करने का। लेकिन इसमें भी आपको कुछ बातें याद रखनी है, जैसे क्या कि ये जो साइकिल मैंने आपको ये जो बताया है ये एक स्ट्रेट नहीं होना चाहिए। ये जो मैंने बताए हैं स्टेप्स ये स्ट्रेट नहीं होने चाहिए, बल्कि ये साइकिल के फॉर्म में होने चाहिए। मतलब कैसे, आपने टॉपिक लर्न कर लिया है, फिर आप रिवाइज करेंगे, रिकॉल करेंगे, फिर आप PRACTICE करेंगे। लेकिन ये नहीं कि PRACTICE किया है तो अब आप लर्न करना छोड़ देंगे, रिवाइज करना छोड़ देंगे। जो नए टॉपिक आपको पता लगेगा PRACTICE से, उसे आप फिर से लर्न करेंगे, फिर PRACTICE और फिर रिवाइज करेंगे, फिर PRACTICE करेंगे, फिर लर्न करेंगे, फिर रिवाइज करेंगे, फिर PRACTICE करेंगे। इस तरीके से अगर आप PRACTICE करते हैं तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलने वाला है जिस चीज की भी आपने PRACTICE की है, ठीक है। इसमें भी कुछ नई बातें हैं, जैसे कि मान के चलो आपके पास ये क्वेश्चन है, एग्जाम्पल मैंने यहाँ रखा है, ये क्वेश्चन है आपके पास, आपने लर्न भी कर लिया है, आपने रिवाइज भी कर लिया है, अब बारी है PRACTICE की, और PRACTICE करते हुए ये क्वेश्चन आपके सामने आ गया। आपने क्वेश्चन रीड किया और देखा कि ठीक है ये क्वेश्चन जो आया है ये टॉपिक तो मैंने लर्न कर रखा है, ठीक है। अब आपने ये तो जान लिया कि ठीक है ये टॉपिक मैंने लर्न कर रखा है, आपने क्वेश्चन पर मूव किया, फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़ा, आपने कह दिया ठीक है ये मुझे पता है मैंने पढ़ रखा है। सेकंड पढ़ा, आपने बता दिया ठीक है मुझे पता है मैंने पढ़ रखा है। लेकिन थर्ड पर जैसे ही आप आए आपको लगा ये जो पॉइंट है ये तो मैंने कभी पढ़ा ही नहीं। फोर्थ पर आप आए, आपने देखा कि ये पॉइंट भी मैंने कभी नहीं पढ़ा, हालाँकि ये टॉपिक आप कंप्लीट कर चुके हैं, रिवाइज भी कर लिया है, लेकिन आपने देखा क्वेश्चन में क्या होता है, दो स्टेटमेंट तो आपको आती है लेकिन ये दो नहीं आती है। और एक बात और कि अगर आपको ये दो आती है तो आप ये क्वेश्चन सोल्व नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपको जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें इन चारों का इन्वॉल्वमेंट है, ना कि केवल दो का। तो अगर आपको चारों पता है तो ही आप उस क्वेश्चन के फाइनल आंसर पर जा पाएँगे, अदरवाइज नहीं जा पाएँगे। तो देखा आपने PRACTICE करने से आपको पता लगा है ये बात कि मुझे दो तो आते हैं, दो नहीं आते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन है, आपको दो चीजें नहीं आती हैं, अब आप इन दोनों पॉइंट्स को नोट कर लेंगे अपनी नोटबुक में, जहां आपने नोट्स बना रखे हैं वहां पर ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद फिर आप इनको फटाफट से रिवाइज करेंगे, रिकॉल करेंगे और फिर से PRACTICE करेंगे, ठीक है। और देखो एक एग्जाम्पल और मैं आपको बताती हूँ।
ये क्वेश्चन है एक टॉपिक से आया है, तो आपने देखा कि टॉपिक तो मुझे आता है, ये टॉपिक मैंने पढ़ रखा है, लेकिन ये क्वेश्चन बिल्कुल ही नया है। इस टॉपिक में तो मैंने ये बात पढ़ी ही नहीं कि ये जो D B M I B होता है ये क्या है। हालांकि ये टॉपिक जो है फोटोसिंथेसिस का है, तो फोटोसिंथेसिस मैंने पढ़ रखा है कंप्लीट, लेकिन ये जो वर्ड है जिस पर ये पूरा क्वेश्चन है, ये वर्ड तो मैंने कभी पढ़ा ही नहीं। तो देखा आपने PRACTICE की हेल्प से ही आपको ये बात पता लगी है कि जो लर्न आपने किया है वो अभी कंप्लीट नहीं है, सफिशिएंट नहीं है, आपको और पढ़ने की जरूरत है। तो फिर आप क्या करेंगे, ये क्वेश्चन जो नया है आपके लिए, इसका जो भी सही आंसर है उसे देखकर अपने नोटबुक में नोट कर लेंगे और फिर उसे रिवाइज करेंगे। ठीक है, तो देखिएगा सबसे पहली बात यह है कि जब आप फर्स्ट टाइम PRACTICE करते हैं तो आपको लर्न करना है टॉपिक, रिवाइज करना है, फिर PRACTICE करना है, फिर लर्न करना है, फिर रिवाइज करना है, फिर PRACTICE करना है। ये फर्स्ट टाइम की बात है। लेकिन जब आप एक बार ये कर लेते हैं तब सेकंड टाइम में आपकी ये बात होनी चाहिए, मतलब आपने PRACTICE किया है अब, ठीक है। PRACTICE करने के बाद आपको क्वेश्चन में कुछ नई इंफॉर्मेशन मिली है जो आपको नहीं पता था, तो आप उस नई इंफॉर्मेशन को ऐड करेंगे अपने नोट में, अपने नोट्स में या फिर कोई नई नोटबुक में। इसके बाद फिर उस जो आपने नई इंफॉर्मेशन ऐड की है उसे आप लर्न करेंगे अच्छे से, फिर आप उसे रिवाइज करेंगे, रिकॉल करेंगे, फिर से आप PRACTICE करेंगे। PRACTICE के दौरान फिर कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है उसको नोट करेंगे, फिर उसे लर्न करेंगे, फिर रिवाइज करेंगे। तो फर्स्ट टाइम में तो बस आपकी ये तीनों चीज़ होंगी, लेकिन जैसे ही आप एक बार PRACTICE कर लेते हैं तो आपको नई इन्फॉर्मेशन मिलेगी, फिर आपको ये बात करनी है, यानी PRACTICE, फिर नई इन्फॉर्मेशन, फिर लर्न, फिर रिवाइज, फिर PRACTICE, इस तरीके से चलता रहेगा। अगर आप इस तरीके से PRACTICE करेंगे तो बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। सेम मैंने भी ऐसे ही किया था जब मेरी लर्निंग कंप्लीट हो गई थी, उसके बाद मैंने PRACTICE स्टार्ट की, तो जब मैंने क्वेश्चंस PRACTICE करना स्टार्ट किया तब मुझे ये बातें पता लगी कि जो मैंने पढ़ा है वो सफिशिएंट नहीं है, एक बात। दूसरी बात मुझे ये पता लगा कि जितना मैंने लर्न किया है वहां से भी मैं क्वेश्चन नहीं कर पा रही हूँ। तो ये जितने भी ड्रॉबैक्स थे मेरे वो सब मुझे पता लगा। तो जो भी नई इन्फॉर्मेशन आती थी, जो नोट्स मेरे थे वो, वो सारे पेज फिल हो चुके थे, तो मैंने एक नई नोटबुक बना ली थी। तो जो भी क्वेश्चन था, जो भी यूनिट का था, वो सब जो नोट उसी नोटबुक में मैं लिखती थी, सेम नोटबुक में ही कोई भी क्वेश्चन है किसी भी यूनिट का है। और जब मेरी सारी PRACTICE खत्म हुई तो वो नोटबुक जो मैंने बनाई थी कंप्लीट फुल हो गई थी, मतलब इतनी नई इन्फॉर्मेशन मुझे PRACTICE की हेल्प से मिली थी और मैं उसको रोज़ रिवाइज भी करती थी। जैसे मैंने आज जो PRACTICE किया है, नई इन्फॉर्मेशन आई है, उसे नोटबुक में नोट कर लिया। जब अगले दिन मैं PRACTICE करना स्टार्ट करती थी उससे पहले मैं उस नई इन्फॉर्मेशन को रिवाइज करती थी और फिर मैं क्वेश्चन PRACTICE करना स्टार्ट करती थी। जो भी कोई नई बात आई फिर मैंने नोटबुक में नोट कर ली। नेक्स्ट डे जब मैंने फिर से PRACTICE किया तो उससे पहले मैंने वो नोटबुक में जितने भी लिखे हैं स्टार्टिंग से लेकर अब तक उन सबको रिवाइज करती थी, फिर PRACTICE करती थी। तो इस तरीके से मैंने PRACTICE की है, मैंने भी आपको बता दिया है कि मैंने कैसे किया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत सारा धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care, thank you.